Hello friends, मैं हूं Rajan, आप देख रहे हैं dileep tailors and boutique। और फ्रेंड्स, आज के वीडियो में देखेंगे नाइट गाउन की कटिंग। इसका मेज़रमेंट है बावन इंच की लंबाई, अड़तीस इंच चेस्ट, चौदह इंच शोल्डर, चार इंच का आस्तीन है और आस्तीन की इसकी गोलाई पंद्रह इंच की। बाकी इसमें क्या सावधानियां रखना है, किस तरीके से कटिंग करेंगे, ये पूरे कटिंग पर देखेंगे। बहुत से लोगों ने इस नाइट गाउन के लिए रिक्वेस्ट किया था, तो आज उन सभी के रिक्वेस्ट पूरे कर रहा हूं मैं। वीडियो को एक लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और जो लोग चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Dileep tailors and boutique को सब्सक्राइब कीजिए इस रेड बटन को दबाकर और उसके बाद क्लिक कीजिए इस बेल आइकन पर ताकि हमारे हर एक लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे।
तो फ्रेंड्स, इस नाइट गाउन के लिए हमें आवश्यकता होगी एक पुरानी साड़ी की, और इस साड़ी से आप कटिंग करके गाउन को बना सकते हैं। सबसे पहले देखेंगे ये जो साड़ी है इसका मैंने बॉर्डर वगैरह पूरा निकाल दिया है काट करके, और अब इसको बिछाने का तरीका देखेंगे। सबसे पहले तो इस साड़ी को हम सबसे पहले डबल फोल्ड में मोड़ेंगे इस प्रकार से, और डबल फोल्ड करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले हम दस से ग्यारह इंच का कपड़ा निकाल देंगे। यहाँ पे मैं दस इंच पे निशान लगा रहा हूँ और दस इंच पर निशान लगाने के बाद इसको सीधा मिला करके कटिंग कर देना है। तो इसको अब हम काट देंगे। फ्रेंड्स, ये एक नाइट गाउन है। अगर आप लोग one piece designer gown, umbrella gown इस तरीके की वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारा एक नया चैनल है आर डी boutique, डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, आप सभी लोग जाकर के सब्सक्राइब कर लीजिए। वहां पर न्यू ईयर के दिन से वीडियोस अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो डिज़ाइनर गाउन वगैरह देखने के लिए आप लोग उस चैनल पर जा कर के सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसके बाद इसी को हम दो टुकड़े में काट देंगे। उसके बाद इसको रख देते हैं। यहाँ पर इसको मोड़ेंगे ऐसे, और फिर ये जो हिस्सा है इसको भी दोनों पार्ट को एक के ऊपर एक रखना है, तो इसको भी रख लेंगे। अब इसमें सबसे पहले हम एक सीधा निशान लगाएंगे। फ्रेंड्स, ये शोल्डर वगैरह जो हमें मार्किंग करना है वो सब इसी में करेंगे। ये कोई ख़ास कटिंग नहीं है, बहुत ही आसान है, लेकिन फिर भी आप सभी लोगों के रिक्वेस्ट इतने ज़्यादा थे तो शोल्डर का नाप लेंगे, यहाँ पर चौदह इंच का शोल्डर है, बॉडी नाप से ये कटिंग है फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखेंगे, क्योंकि ये मैं बताना भूल गया जब मैंने मेज़रमेंट को पढ़ा तो वहाँ पे ये बॉडी नाप का कटिंग है, इस बात को याद रखेंगे। और यहाँ पर शोल्डर चौदह इंच का है तो आधे इंच का मार्जिन देंगे और ये निशान हम हाफ करके साढ़े सात इंच पर लगा लेंगे, ये ऐसे चौदह का आधा सात इंच और उसके बाद आधे इंच का मार्जिन। फिर नीचे भी एक निशान हमें इसी तरीके से लगा लेना है। अब ये दो निशान लग गए, इन दोनों निशानों को स्केल से बराबर मिला लेना है। इसके बाद तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब आर्म होल लेंगे, ये लेना है साढ़े छः इंच का। अब यहाँ पर आर्म होल ज़्यादा इसलिए ले रहे हैं क्योंकि ये नाइट गाउन है, ना कि ब्लाउज और ड्रेस, जिसकी वजह से यहाँ पे हल्का सा लूज रहना चाहिए। गाउन उतना ज़्यादा टाइट फिटिंग पे नहीं पहना जाता और जो टाइट फिटिंग्स के होते हैं वो डिज़ाइनर गाउन्स हैं, तो वो सब मैं आगे आने वाली वीडियोज़ में बताऊँगा। अब ऊपर से हम यहाँ पे सेंटर पे टेप रखेंगे और साढ़े आठ इंच पर एक निशान लगा देंगे, ये ऐसे, और इस निशान को स्केल से मिला देना है। अब फ्रेंड्स इसके नीचे जो जॉइंट होगा वो पूरा घेर रहेगा। मेन जो था ये था, हमने काट करके इस पे मार्किंग कर लिया है। बात करते हैं गले की, तो ये गला आप अपने हिसाब से रखेंगे। देखिए कोई लोग गहरा गला पसंद करते हैं तो कोई चढ़ा हुआ गला पसंद करते हैं, तो ये आप अपने हिसाब से रखेंगे। इसमें भी बोट नेक वगैरह सारी चीज़ें बनती हैं, लेकिन यहाँ पर मैं डीप नेक बता रहा हूँ सात इंच का। तो इसके लिए हम निशान लगाएंगे ढाई इंच पर और उसके बाद इसको नाप लेना है सात इंच। तो ये ऐसे सात इंच यहाँ से नापेंगे और फिर यहाँ पर आप जो भी गले का शेप देना चाहें, जैसे कि पान, गोल, तो जो भी गले का शेप आप देना चाहें वो दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं पान गले का शेप ऐसे बनाते हैं। अब यहाँ पर हमें हल्का सा राउंडिंग देना होगा, उसके लिए हम ऊपर से साढ़े पाँच इंच पर निशान लगा लेते हैं, क्योंकि ये सीधा सीधा जॉइंट नहीं होगा इसका घेर, तो यहाँ पर ये राउंडिंग इस तरीके से दे देंगे। अब इसको मैं यहीं पर रख देता हूँ इतना करने के बाद, ताकि आप लोगों को कोई कंफ्यूजन ना रहे। अब देखेंगे इसकी फुल लंबाई, और लंबाई नापते वक्त इसको साथ में ही रखना है क्योंकि टोटल लंबाई इसकी बावन इंच की है। लंबाई के लिए देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो साड़ी का बचा हुआ टुकड़ा है दस इंच हमने निकाला था, उसके बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, साढ़े सात इंच पर टेप को रखना है, क्योंकि वो जो दस इंच का हमने टुकड़ा निकाला है वो बनने के बाद साढ़े सात का ही आएगा। इसके बाद हम ले लेंगे यहाँ पर फुल लंबाई।
और फिर निशान लगा लेंगे हम यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा करके, जैसे बावन इंच की लंबाई है तो यहाँ पे एक डेढ़ इंच का मार्जिन दे देंगे नीचे मोड़ने के लिए। और उसके बाद यहाँ से इसको डबल फोल्ड में मोड़ना है। तो इसको थोड़ा ध्यान से देखेंगे। ये देखिए जो हमने निशान लगाया है वहाँ से इसको मोड़ देना है ऐसे। तो ये डबल फोल्ड होकर के मुड़ जाएगा यहाँ पर। और फिर उसके बाद हम यहाँ से इसको काट करके निकाल देंगे। फिर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको रख देना है। काम सिर्फ उतने पे ही करेंगे जितने हमें आवश्यकता है। ये इस प्रकार से इसको निकाल देंगे। आप कैंची से कट कर लें। अब देखिए इसको डबल फोल्ड में हमें बिछा लेना है ऐसे, और इसको बराबर जमा लेंगे अच्छे से। पूरा जितना लंबा कपड़ा है उसको बराबर जमा लेंगे। और फ्रेंड्स ये जो डबल फोल्ड है इसको वापस से उठा करके इधर से ला करके चार फोल्ड करके रख लेंगे। तो ये अब चार फोल्ड हो गया। जैसे कि हम सलवार वगैरह काटते हैं, सेमी पटियाला काटते हैं, तो उस तरीके से इसको बिछा लेना है बराबर। कोई ख़ास काम नहीं है ये। चार फोल्ड में अच्छे से बिछाने के बाद अब आगे क्या करना है इसको देखते हैं। तो ये जो ऊपर बॉडी का पार्ट है इसको उठा करके लाएंगे अब और इसको यहाँ पर जमा करके रख लेना है। फ्रेंड्स यहाँ पर तो सबसे पहले हम चेस्ट का नाप लेंगे। अड़तीस का चेस्ट है, इसको थोड़ा सा ध्यान देंगे। तो ये एक चौथाई होता है साढ़े नौ इंच। अब साढ़े नौ इंच में यहाँ पर आप लूजिंग दे देंगे क्योंकि ये बॉडी नाप है और गाउन है, तो यहाँ पे टाइट फिटिंग ब्लाउज की तरह बिल्कुल नहीं बनाएंगे इसको। यहाँ पर लूजिंग दे देंगे अपने हिसाब से, चार से पाँच इंच तक का भी लूजिंग आप दे सकते हैं, तीन इंच भी दे सकते हैं, जितना आपका चॉइस है, जिस तरीके से आप पहनना चाहते हैं या कस्टमर का डिमांड है उस हिसाब से करेंगे। तो अब देखेंगे ये निशान हम लगाएंगे कैसे, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हमने इसको रखा है, ये जो ऊपर बॉडी का पार्ट है उसके बिल्कुल सीधाई हिस्से से यहाँ पर साढ़े दस को रखना है और इस कॉर्नर पर निशान लगाना है। इस तरीके से नापेंगे इसको। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसकी कटिंग कर देंगे। ये जो राउंडिंग शेप मैंने बताया तो ये कट गया। उसके बाद इस बॉडी पार्ट को उठा करके इसके ऊपर रख देना है।
ये बहुत ही बेसिक नॉलेज और एक इंपॉर्टेंट नॉलेज मैं आप सभी लोगों को दे रहा हूँ फ्रेंड्स गाउन बनाने के लिए। वीडियो को ध्यान से और पूरा लास्ट तक देखिएगा, यकीनन आप सभी लोगों को इस वीडियो से फ़ायदा होगा। देखिए इसको हमने जमाया कैसे है, कितना ऊपर चढ़ाएंगे इसको, जहाँ पर हमने आर्म होल का निशान लगाया साढ़े छः इंच पर, वहाँ तक इसको चढ़ाना है। या फिर ये गले के बराबर में भी आप रख सकते हैं। सात इंच का जो गले का निशान हमने लगाया, मतलब दोनों का एक ही है, तो इतना यहाँ पर रखेंगे और फिर आर्म होल का राउंडिंग शेप यहाँ पर देना है। तो ये राउंड यहाँ पे इस प्रकार से देंगे। अब इसमें फ्रंट पार्ट गहरा तो ये ऐसा कोई टेंशन नहीं है, इसको एक ही निशान लगाना है आर्म होल के लिए राउंडिंग का। इसके बाद यहाँ पे एक स्केल का इस्तेमाल करके एक सीधी लकीर खींच लेना है, ये ऐसे। अब ये जो राउंडिंग शेप है यहाँ पर हम पूरा मार्किंग कर लेंगे। जो घेर वाला कपड़ा है उसके ऊपर इस मार्किंग को कर लेना है। तो ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे लग गया है इसका निशान। अब क्या करना है, ये जो निशान लगा है ना इसके आधे इंच ऊपर से हम कटिंग करेंगे, क्योंकि इसको सिलाई से हमें ज्वाइंट करना होगा। ये ऐसे काट देंगे और ये आर्म होल का भी जो राउंडिंग है इसको भी काट देना है। अब क्या होगा, ये जो ऊपर बॉडी का शेप है गले का, इसको आप कॉर्नर पे ला लेना है। जैसे ही हम इसको कॉर्नर पे लाएंगे, ये जो बाकी हिस्सा है ये आकर के इसमें चुन्नट वगैरह लग करके फिट होगा। तो ये ऊपर में कुछ इस प्रकार से यहाँ पे चुन्नट आपको डालना है। हो सकेगा तो इसकी सिलाई भी मैं आप सभी लोगों को बताऊंगा, मुझे लगता नहीं है कि इसकी सिलाई बताने की आवश्यकता है, लेकिन फिर भी अगर आप सभी लोगों के कमेंट्स आए तो मैं ज़रूर इसकी सिलाई बताऊंगा। तो ये चुन्नट के लिए हमने कट लगा दिया है। अब ये जो ऊपर का हिस्सा है इसमें हम गले की कटिंग कर लेते हैं। ये जो फ्रंट का पार्ट है ना, इसको आधा इंच छोटा कर देना है, जैसे कि मैंने शूट में बताया है। अब ये जो पीछे का गला है इसको हमें छोटा रखना है, ज़्यादा बड़ा नहीं रखेंगे। चार इंच का ये गला रहेगा, चाहे तो डीप भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन चार इंच नॉर्मल चलता है। तो इसको पीछे के गले को इस तरीके से काट देना है।
इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम हल्का सा राउंडिंग शेप बनाने के लिए सबसे पहले कमर, देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है कि कमर एक्चुअल में आता कहाँ पे। तो जो लोग बॉडी नाप लेना जानते हैं उन्हें मालूम है कमर 18 इंच, साढ़े अट्ठारह इंच इस तरीके से आते हैं। इसके लिए मैं ज़्यादा अभी टिप्स नहीं दूंगा। तो 18 इंच पर हमने यहाँ पे निशान लगाया। और ये स्केल से सीधा मिला लिए। अब कॉर्नर से हमें डेढ़ इंच छोड़ देना है ये ऐसे, और फिर ये स्केल का जो राउंडिंग शेप वाला हिस्सा होता है उसमें इस प्रकार से राउंड शेप दे देना है, जैसे कि हम कुर्ती में देते हैं। और फिर नीचे इस तरीके से एक और निशान लगा देंगे। तो ये दो निशान हमने लगाया, ये देख सकते हैं आप। अब यहाँ पर हम कटिंग कर देंगे। तो ये हल्का सा राउंडिंग शेप यहाँ पर आ जाएगा और ये इंपॉर्टेंट है, इसको करना ज़रूरी रहेगा। उसके बाद इसको फिर से रीचेक करेंगे, लंबाई एक बार पूरा इसका नाप लेते हैं। ये देखिए मार्जिन मिला करके तिरपन इंच है, तो परफेक्ट है। अब क्या करेंगे, ये जो हमने चार फोल्ड इसको करके रखा हुआ है इसको दो टुकड़े में काट देंगे, फिर ये गाउन कंप्लीट। तो ये इसको दो टुकड़े में काट देंगे। फिर आस्तीन की कटिंग भी मैं यहाँ पे बता देता हूँ इसके लिए। तो ये जो चुन्नटें हैं यहाँ पर इस प्रकार से लगा लेंगे फ्रेंड्स। मैं आप सभी लोगों को गाइड कर रहा हूँ क्योंकि हो सकता है सिलाई बताने में मुझे टाइम लग जाए। तो ये इस तरीके से यहाँ पर चुन्नट डाल लेंगे, ये बीचों बीच आएंगे चुन्नट इस प्रकार से। और उसके बाद आस्तीन की कटिंग, तो इसको अब हम मोड़ के रख देते हैं। अब जो बचा हुआ टुकड़ा है कपड़े का, तो ये देख सकते हैं आप, ये जो बचा हुआ टुकड़ा है इसको हम सबसे पहले तो चार फोल्ड में रखेंगे। ये इस प्रकार से दो कपड़े हैं और डबल फोल्ड मोड़ दिए तो ये हो गया चार फोल्ड, दोनों आस्तीन की एक साथ कटिंग होगी अभी। तो सबसे पहले एक निशान लगा लेंगे और फिर एक इंच छोड़ करके निशान और लगा लेंगे। दो निशान यहाँ पे लगाने के बाद चार इंच का आस्तीन है तो साढ़े चार पर निशान लगाएंगे। और ये जो एक इंच हमने दिया है ऊपर एक्स्ट्रा मार्जिन, ये तुरपाई वगैरह अगर आप करना चाहें उसके लिए है। अगर पाइपिंग लगाएंगे तो यहाँ पे मार्जिन नहीं देना। उसके बाद देखेंगे गोलाई, तो मैंने गोलाई इसका बताया पंद्रह इंच का, साढ़े सात पर निशान लगाएं और उसके बाद यहाँ पे दे देना है मार्जिन सिलाई के लिए डेढ़ इंच का। और फिर आर्म होल लेंगे तो ये सेम रहेगा, इसको थोड़ा सा बढ़ा करके हम कर लेंगे पौने तीन इंच। और फिर यहाँ पे जो आर्म होल हम लेंगे, आस्तीन का आर्म होल, ये साढ़े सात पे निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम दे देंगे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा फिर से, क्योंकि ये थोड़ा सा ढीला ढाला ही कट होता है, एकदम ज़्यादा ब्लाउज की तरह टाइट इसे बनाने का कभी भी प्रयास नहीं करेंगे।
और फिर आस्तीन का राउंडिंग। तो ये ऐसे यहाँ पर हमने बना दिया। अब इसको भी कट कर देते हैं। अब इसमें भी फ्रंट वगैरह छांटने का कोई टेंशन नहीं है फ्रेंड्स, तो ये छोटा सा कट लगा लेंगे, ये सिलाई वाला और सेंटर का, और इसमें फ्रंट और बैक का कोई झंझट ही नहीं है। तो इस तरीके से जो है गाउन की कटिंग कंप्लीट होती है। मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में।